नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Asha Gavade, gynaecologist IVF consultant, Umang hospital Hadapsar Pune से आप सभी का मैं मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। बेसिकली प्रेग्नेंट लेडीज़ के लिए हम लोग pregnancy का week by week series run कर रहे हैं, तो उसके नेक्स्ट वीक का वीडियो लेके आई हूँ मैं कि pregnancy का आपका 36 वीक्स कैसे रहेगा। यस फ्रेंड्स, आप अभी नियर टर्म पहुँचे हैं, 40 वीक्स का कंप्लीट pregnancy रहता है, तो आपका डिलीवरी होने को हार्डली तीन से चार हफ्ते बाकी है। आपके मन में काफ़ी एंग्जाइटी बढ़ती है, आपके हस्बैंड है, आपकी मम्मी है, सासू माँ है, आपको कांस्टेंट टेंशन रहता है कि अभी कभी भी लेबर पेन शुरू हो सकते हैं। तो अभी ये हफ्ते में आप में क्या नए चेंजेस आएंगे, आपके बेबी में क्या-क्या नए चेंजेस आएंगे, आपको कौन से टिप्स ध्यान रखने हैं, कौन सी checklist आपको फॉलो करनी है, ये सभी चीज़ें हम लोग आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो पहले आते हैं कि आपके बच्चे में क्या-क्या नए चेंजेस आएंगे। आपके बेबी का अगर आप हाइट पूछेंगे तो ऑन एन एवरेज एक 46 टू 47 सेंटीमीटर तक आपका बेबी रहेगा। 36 वीक्स के एंड में आपके बच्चे का वेट अगर आप पूछेंगे तो एक 2600 से 2700 ग्राम तक, यानी 2.6 टू 2.7 केजी तक आपके बच्चे का वेट रहेगा। बेबी पूरा रेडी रहता है डिलीवरी के लिए, चब्बी चब्बी बच्चा दिखता है, उसकी स्किन वगैरह जो है अभी अच्छे से पतली पिंक कलर की, यानी अपने जैसे स्किन दिखने लगती है और बच्चा बहुत ही क्यूट दिखता है, रेडी रहता है डिलीवरी के लिए। बच्चे की जो हियरिंग कैपेसिटी है वो अभी काफ़ी स्ट्रांग रहती है, मतलब बच्चा शार्प से शार्प वॉइस भी अभी रिकॉग्नाइज़ कर पाता है, उसके वॉइस को रिस्पॉन्स देता है, किक करता है, या आप उसको नोटिस करते हैं उसके मूवमेंट को। बच्चे का हियरिंग कैपेसिटी काफ़ी अच्छा रहता है। बाकी बच्चे के सभी ऑर्गन्स पूरे डेवलप हुए रहते हैं, सभी ऑर्गन्स का फंक्शन अच्छा चलता है। सिर्फ लंग्स जो है, बच्चे के जो फेफड़े हैं वो 37 वीक्स तक डेवलप होते हैं, तो एक हफ्ता अपना बाकी है बच्चे के लंग मैच्योरिटी के लिए। लेकिन बच्चे के जो बाकी के फंक्शन है, स्वॉलोइंग, सकिंग है, स्लीपिंग है, यॉर्निंग है, वो सभी फंक्शन उसके अच्छे से चलते हैं। अगर आपका फर्स्ट pregnancy है तो ये फर्स्ट pregnancy में 36 वीक्स में आपका बेबी थोड़ा सा नीचे जाता है। बच्चे का हेड अगर पेल्विस में एंटर हो रहा है तो आपका टमी थोड़ा सा नीचे डिसेंट होता है, जिसको हम लोग लाइटनिंग या ड्रॉपिंग डाउन बोलते हैं, जो बहुत ही नॉर्मल सिम्टम रहता है। बहुत सारे पेशेंट्स नोटिस करते कि डॉक्टर मेरे टमी का हाइट थोड़ा सा कम हो गया, या घर के लोग बोलते हैं कि डॉक्टर इसका टमी थोड़ा नीचे दिखने लगा है, तो ये बहुत ही नॉर्मल सिम्टम है जिसको हम लोग लाइटनिंग बोलते हैं। तो आइए मम्मीज देखते हैं कि आप में ये वीक में कुछ नए चेंजेस है क्या। जनरली नए चेंजेस तो नहीं रहेंगे, लेकिन जो भी आपके pregnancy सिम्टम चल रहे हैं वो भी काफ़ी पीक लेवल पे रहेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट पेल्विक गर्डल पेन, जिसको प्यूबिक पेन बोलते हैं, जिसके ऊपर अलग से मैंने दो वीडियो बनाए हैं। जो नीचे का यूरिन का पैसेज है, मतलब बच्चे का जो हेड है वहाँ पे आपको एक शार्प क्रूशिएटिंग पेन रहता है जब भी आप मूवमेंट करते हैं, तभी मानो करवट चेंज कर रहे, उठ रहे, बैठ रहे, तो आप काफ़ी डिस्टर्ब रहते हैं। जब भी आप मूवमेंट करते हैं तो आपको वो पेन होता है। आपका बैक पेन बढ़ता है क्योंकि आपके टमी का साइज़ बढ़ रहा है। वो टमी के साइज़ की वजह से बच्चे का वेट वो बैक पे ट्रैक्शन लेता है और उसकी वजह से आपका बैक पेन बढ़ता है। सेम आपके पैरों का स्वेलिंग बढ़ता है। सेम बच्चे का वेट बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, बच्चे के अराउंड का पानी है, प्लेसेंटा है, ये सभी के वेट की वजह से उसके आपके पैरों पे प्रेशर आता है और प्रेशर की वजह से पैरों पे स्वेलिंग बढ़ता है, पैरों में दर्द बढ़ता है। जो बाकी के pregnancy के सिम्टम है जो आपको थर्ड ट्राइमेस्टर में शुरू हुए थे, मानो कॉन्स्टिपेशन है, ब्लोटिंग है, रात को नींद नहीं आना है, या यूरिन का फ्रीक्वेंसी ज़्यादा रहना है, या हेडेक होना है, माइल्ड स्ट्रेचिंग पेन होना है जिसको ब्रैक्सटन हिक्स कॉन्ट्रैक्शन बोलते हैं, वो सभी सिम्टम आपके कैरी फॉरवर्ड हो जाएंगे थर्टी सिक्स वीक्स में। बेबी मूवमेंट भी कंपेरेटिवली थोड़े स्लो रहेंगे। तो आइए देखते हैं मम्मीज़ की ये थर्टी सिक्स वीक्स में आपको कौन से कौन से टिप्स फॉलो करने हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट टिप जो मैं हर वीडियो में बोलती हूँ कि आपको लिक्विड इंटेक अच्छा रखना है, तीन से चार लीटर पानी पीना है, जिससे आपकी बॉडी का हाइड्रेशन मेंटेन रहेगा, आपके लेग क्रैम्प्स कम रहेंगे और आपको इन जनरल जो फटीग वीकनेस है वो कम रहेगा। दूसरा इंपॉर्टेंट टिप कि आपको एक्सरसाइज सिंसियरली करना है, breathing exercise, stretching exercise, normal delivery के लिए पेल्विक एक्सरसाइज आपको सिंसियरली करना है। ये हफ्ते से आपको डेली वॉक करना है, आपको बेबी मूवमेंट पे ध्यान रखना है, आपके जो भी आयरन कैल्शियम के मेडिसिन है वो आपको टाइम पे लेना है, आपको आपके विजिट टाइम पे करने हैं, आपके डॉक्टर ने जो भी आपका हीमोग्लोबिन है या थायराइड है या यूरिन है, शुगर है, वो अगर टेस्ट थर्ड ट्राइमेस्टर में किए नहीं है तो वो आपको वापस से करके लेना है। आपके पैरों पे बहुत ज़्यादा स्वेलिंग अगर आ रहा है तो आप पैरों का ऑयल से मसाज करो, डेली स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करो, सोते वक्त पैर थोड़ा ऊपर करके सोते जाओ। आपके टमी पे बहुत ज़्यादा इचिंग हो रहा है तो आप स्ट्रेच मार्क के क्रीम यूज़ करते जाओ, आप डेली कोकोनट वाटर लेते जाओ। अगर आपको बहुत ज़्यादा हार्ट बर्न, ब्लोटिंग या एसिडिटी हो रही तो आपके डॉक्टर से पूछ के आप एंटासिड या एसिडिटी की दवाई लेते जाओ। तो फ्रेंड्स आइए देखते हैं कि आपको ये थर्टी सिक्स वीक्स में कौन से कौन से checklist फॉलो करने हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट कि आपको कभी भी लेबर पेन शुरू हो सकते हैं या वाटर बैग ब्रेक हो सकता है तो आपको हॉस्पिटल बैग आपका रेडी रखना है। आपका हॉस्पिटल का फाइल है, आपके sonography report, blood report, insurance के फाइल, वो सब इकट्ठा एक जगह पे जमा करके रखना है। अगर आपको स्टेम सेल बैंकिंग करना है तो वो लोगों को कंफर्मेशन देना है, उनका भी एडवांस पे करके वो भी रेडी रखना है। आपको डॉक्टर और हॉस्पिटल फाइनलाइज करना है, फाइनेंशियली भी आपको रेडी रहना है। और इम्पॉर्टेंट चीज़ कि आपको एम्बुलेंस का नंबर लेके रखना है, और अगर आपको एम्बुलेंस से नहीं जाना है तो आप जो भी प्राइवेट ट्रांसपोर्टेशन यूज़ करने वाले हो उसके बारे में भी आपको थोड़ा इंक्वायरी करके रखना है। तो फ्रेंड्स अपना जो आज का वीडियो है कि थर्टी सिक्स वीक्स में आपके बेबी में क्या चेंजेस आएंगे, आप में क्या चेंजेस आएंगे, आपको कौन से टिप्स फॉलो करने हैं और कौन से कौन से checklist फॉलो करने हैं, वो अगर आपको पसंद आए होंगे, यूज़फुल लगे होंगे तो हमारे वीडियो को लाइक करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank You.